भगवान शिव, शिव तत्व, lord Shiva, इसके बारे में लोगों को सिर्फ एक एक फैशन और एक ट्रेंड का ज्ञान है बस खाली कि हाँ भाई हम शिव भक्त हैं। अगर लोगों से शिव जी के बारे में पूछोगे कि शिव जी, Shivoham का एक्चुअल मतलब क्या है, लोगों से पूछोगे कि अद्वैत वेदांत क्या है, लोगों से पूछोगे कि शिव जी के ऊपर सबसे बेस्ट ग्रंथ कौन सा है, कुछ नहीं पता, क्योंकि लोग डीप में अंदर जाना ही नहीं चाहते। वो बस एक ट्रेंड को फॉलो करना चाहते हैं कि हाँ भाई हर हर शंभू, मैं बस शिव भक्त हूँ, बस इट, बस बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। और यही जो अधूरी नॉलेज जब लोगों के अंदर आती है ना, इसकी वजह से जो एक्चुअल रियलिटी है, क्योंकि शिव तत्व एक ऐसी चीज है जो अभी तक अननोन है और इसको अननोन होकर ही जाना जा सकता है। भगवान शिव ने, जब भगवान शिव अपनी पूर्ण कंप्लीट कॉन्शियसनेस पर थे, अपनी उच्च चेतना पर थे, उस दौरान भगवान शिव ने मां पार्वती को 112 मेथड्स दिए थे Vigyan bhairav tantra के। अब आप पूछ लो Vigyan bhairav tantra क्या होती है, हमें नहीं पता भाई Vigyan bhairav tantra क्या होती है। हम तो भगवान शिव के भक्त हैं, कट्टर भक्त हैं, लेकिन ये नहीं पता Vigyan bhairav tantra एक्चुअल में है क्या। आपको पता है Vigyan bhairav tantra में भगवान शिव ने मां पार्वती को 112 जो टेक्निक दी है, इन टेक्निक में ध्यान की टेक्निक है, इन्हीं टेक्निक से निकली है विपासना, इन्हीं टेक्निक से निकली है क्रिया योगा, इसी टेक्निक से आपकी साउंड meditation, इसी टेक्निक से आपकी चॉइसलेस अवेयरनेस, ये टेक्निक दे रखी है 112 टेक्निक। हर टेक्निक अपने आप में एक विशाल, एक अपने आप में डिस्कस करने लायक, एक बुक लिखने लायक टेक्निक है। अब हम बात करते हैं शिव तत्व, शिव, Shivoham. आपको पता है जो शिवरात्रि होती है, शिवरात्रि को चांद नहीं निकलता, शिवरात्रि पर अंधेरा रहता है, क्योंकि मैंने बताया शिव को अननोन हुए बिना आप जान ही नहीं सकते। शिव आदि योगी, परम योगी, वो सिर्फ साधना कर रहे हैं। भगवान शिव का मतलब है कि आप Shivoham जब तक आप नहीं जानोगे कि मैं भी Shiva हूं, I am the Shiva, जैसी तुम्हें रियलाइजेशन हो जाएगी तुम शिव को जान जाओगे, तुम शिव ही बन गए। Shiv means unknown, Shiv means means शून्य, शिव मीन्स सर्वत्र सर्वव्यापी, शिव मीन्स जो जो एक ऐसी अनंत चेतना है और जो एक ऐसा एक ऐसा शून्य है, एक ऐसा नथिंगनेस है जिसको ट्रांसलेट मैं नहीं कर पाऊंगा। मैंने बताया इसका एक आत्म साक्षात्कार ही किया जा सकता है। आपको पता है शिव जी के बारे में ज्यादा बातें भी नहीं होती। आप देखोगे कि बहुत सारे ग्रंथ लिखे हुए हैं, हैं? श्रीमद् भागवतम, भगवत गीता, उपनिषद हैं, वेदांत है। शिव जी के बारे में, शिव जी, शिव तत्व को अननोन तत्व इसीलिए रखा गया है क्योंकि इसको पूरा कोई वर्णन कर ही नहीं सकता। ये एक शून्य तत्व है, यानी जब व्यक्ति कंप्लीट एक ऐसा साधक बन जाता है, एक ऐसा मेडिटेटर बन जाता है जिसमें मेडिटेशन, मेडिटेटर और जो स्टेट ऑफ मेडिटेशन है वो सब कुछ खत्म हो जाता है, पूरा कंप्लीट मर्ज हो गया यूनिवर्स के साथ, तब घटित होता है Shivoham. तब तुम्हें पता लगता है you are the Shiva. Shiv ही सत्य है, इसीलिए बोला जाता है शिव ही सत्य है। आप बिना ध्यान के, बिना मेडिटेशन के, बिना अपने आप को पूर्ण रूप से शून्य किए बिना, शून्य करने का मतलब है कंप्लीटली सेल्फलेस, जहां इतना सा भी सेल्फ ना हो आपका, आप शिव में समा गए, आप अनंत में समा, समा गए, आप शिव बन गए, एक आप बिल्कुल अननोन अज्ञात में उतर गए हो। और अज्ञात ही सच है, अननोन ही सच है, अननोन स्टेट ही सच्चाई है। हम जो आसपास अपने नोन स्टेट देखते हैं, जिसको हम जानते हैं, वो तो सिर्फ एक साइकोलॉजिकल सिक्योरिटी है, या जिसको हम फिजिकली फॉर्म में देख रहे हैं वो भी अननोन है अल्टीमेटली। और इस चीज को बिल्कुल इसका साक्षात कर लेना, Shivoham का साक्षात्कार कर लेना, शिव बन जाना, I am the Shiva. Last में जो लोग इंटरेस्टेड हैं, मैं अपना complete spirituality programme, complete spirituality कक्षा जिंदगी भर आपके साथ चलेगी। बारह वीडियोस मिलेगी, पहले आपको कंसेप्ट क्लियर करने के लिए, उसके बाद फिर आपको मेडिटेशन की रेगुलर वीडियोस मिलेंगी जिसमें आप प्रैक्टिकल मेडिटेशन करेंगे जिंदगी भर के लिए। पेमेंट सिर्फ एक ही बार करना है, लाइफ टाइम मेंबरशिप, ये आपकी, आपका प्रोग्राम है, आपकी कक्षा है। और कुछ लोगों के पास, जिन लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है ये ऑलरेडी, कुछ लोगों के पास वीडियोस नहीं आ रही हैं, नहीं पहुंच रही है, तो आप व्हाट्सअप लिखकर पूछ भी सकते हो कि क्यों वीडियोस नहीं आ रही हैं, ये आपका हक है।
क्योंकि कई बार कुछ टेक्निकल एरर्स वगैरह हो जाते हैं, कई बार कॉन्टैक्ट्स डिलीट हो जाते हैं, क्योंकि मेरे पास अभी टीम नहीं है, मैं अकेले ही अभी काम कर रहा हूँ। तो जिन लोगों के पास वीडियोस नहीं आ पा रही हैं वो पूछें क्यों वीडियो नहीं आ पा रही है, व्हाट्सएप पर मैसेज करें, हाई का मैसेज करें, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अगर आप प्रोग्राम ये ज्वाइन करना चाहते हैं, जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, नए हैं, तो मोस्ट welcome. Screen पर जो नंबर दे रखा है उससे आप व्हाट्सएप पर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you very much.